अतः 1772 ईस्वी में जो हमारे नए Governor नियुक्त किए गए वॉरेन हेस्टिंग, उन्होंने इस द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया। अब तक हमने पढ़ा कंपनी के जो बंगाल में Governor थे उनके बारे में। इसके बाद कंपनी ने रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अनुसार बंगाल के Governor को भारत के अंग्रेजी राज्य क्षेत्रों का गवर्नर जनरल नियुक्त कर दिया। कंपनी ने गवर्नर जनरल का कार्यकाल पाँच वर्ष का निर्धारित कर दिया और मद्रास एवं बम्बई के Governor को गवर्नर जनरल के अधीन घोषित कर दिया। बंगाल में पदस्थापित Governor जो वॉरेन हेस्टिंग थे, कंपनी के रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार कंपनी के प्रथम गवर्नर जनरल बन गए। अब बात करते हैं वॉरेन हेस्टिंग के बारे में। वॉरेन हेस्टिंग जो थे 1750 ईस्वी में कंपनी में क्लर्क के रूप में कलकत्ता में अपनी सेवाएं देने आए थे। वॉरेन हेस्टिंग अपनी मेहनत, लगन और कार्यकुशलता के दम पर पहले कासिम बाजार के अध्यक्ष बने, फिर बंगाल के Governor और अंतिम रूप से बंगाल के गवर्नर जनरल भी बन गए और भारत के या कंपनी के गवर्नर जनरल इनको कहने लग गए। कंपनी के रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार 1774 ईस्वी में गवर्नर जनरल बने वॉरेन हेस्टिंग ने राजकीय कोष, जिसको हम कहते हैं स्टेट ट्रेजरी, को मुर्शिदाबाद से स्थानांतरित कर कर कोलकाता में स्थापित किया था। वॉरेन हेस्टिंग ने 1772 ईस्वी में प्रत्येक जिले में एक फौजदारी तथा दीवानी अदालत की भी स्थापना की थी। 1781 में हेस्टिंग ने कोलकाता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम लक्ष्य के रूप में प्रथम मदरसे की स्थापना भी की थी। वॉरेन हेस्टिंग ने मुगल सम्राट को दी जाने वाली 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन को फिजूल खर्ची मानते हुए उसे समाप्त कर दिया। हेस्टिंग ने गीता के अंग्रेजी अनुवादकर्ता विलियम विल्किंसन को राजाश्रय प्रदान किया और हर प्रकार की मदद भी की। वॉरेन हेस्टिंग से ही समय में सर विलियम जॉन्स ने 1784 ईस्वी में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना भी की थी। इसी के समय में 1776 की अगर बात करें तो संस्कृत में कोड ऑफ लॉ जो है और 1881 में विलियम जोन्स एवं कोलबुक की डाइजेस्ट ऑफ हिंदू लॉ जैसी महत्वपूर्ण जो पुस्तकें हैं वो प्रकाशित भी हुई थी। अगर बात करें 1780 के समय की तो भारत का प्रथम समाचार पत्र द बंगाल गजट, जिसके प्रकाशक जो थे जेम्स ऑगस्टस हिक्की थे, ये हेस्टिंग के समय पर ये काम हो रहा था। वॉरेन हेस्टिंग के शासनकाल में ही बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना हुई थी और वॉरेन हेस्टिंग के समय ही 1782 में जोनाथन डंकन ने बनारस में एक संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना भी की थी। वॉरेन हेस्टिंग ने गवर्नर जनरल बनते ही 1774 में रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की थी। इस उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र कलकत्ता तक ही सीमित था। बाहर का मुकदमा तभी सुना जा सकता था तब दोनों पक्षों की इसमें सहमति हो।
एक बंगाली ब्राह्मण का यहाँ पे एक नाम आता है जिसका नाम है नंद कुमार, और इस नंद कुमार ने 1775 ईस्वी में हेस्टिंग पर मीर जाफर की विधवा जिसका नाम है मुन्नी बेगम से लगभग साढ़े तीन लाख रुपए की घूस लेने का आरोप लगाया और ये जो केस था नंद कुमार अभियोग के नाम से बहुत प्रसिद्ध हुआ। इसके लिए हम पृथक से वीडियो बना देंगे, आपको इसमें समझ में आ जाएगा। परंतु शॉर्टकट में अगर बताएं तो नंद कुमार का आरोप जो था वो अदालत में नंद कुमार सिद्ध नहीं कर पाया और हेस्टिंग ने उस पर झूठा आरोप लगाने के जुर्म में उसे फांसी दिलवा दी थी। और इस प्रकार से एक नंद कुमार अभियोग जो है ये कहा जाता है कानूनन हत्या। कभी अगर प्रश्न बने कानूनन हत्या किसको कहते हैं तो नंद कुमार अभियोग आप याद रखिएगा। अब बात करते हैं वॉरेन हेस्टिंग के कार्यकाल में ही प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो कि 1775 से 82 तक लड़ा गया था और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि 1780 से 84 तक लड़ा गया था वह संपन्न हुआ था। इसके द्वारा बनारस के राजा जो चेत सिंह थे के स्थान पर उनके भतीजे को बनारस का नवाब बनाया और के समय में अवध के खजाने की लूट की घटना ने वॉरेन हेस्टिंग के दामन पर कुछ दाग भी छोड़ दिए। अगर बात करें वॉरेन हेस्टिंग ने तो इसने पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के विरोध में अपना इस्तीफा दे दिया था। वॉरेन हेस्टिंग ने फरवरी 1785 में इंग्लैंड पहुंचा और इंग्लैंड में बर्क नामक एक व्यक्ति ने उसके ऊपर या वॉरेन हेस्टिंग पर महाभियोग चलाया और 195 तक 1795 में वॉरेन हेस्टिंग ने जो इसके ऊपर आरोप लगे थे उससे मुक्त हो गया और महाभियोग की प्रक्रिया भी समाप्त हो जाती है। इसके बाद जो हमारे पास आते हैं आ, बंगाल के गवर्नर के रूप में, तो वो आते हैं sir John Macpherson. Sir John Macpherson जो हैं एक अस्थायी गवर्नर जनरल थे और इनकी नियुक्ति 1785 से 86 के बीच में हुई। इसके बाद जो स्थायी रूप से आएंगे वो आएंगे लॉर्ड कॉर्नवालिस। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की बहुत सारी गलतियों और खामियों को दूर करने के लिए पिट्स इंडिया एक्ट 1784 लाया गया था और इस अधिनियम के माध्यम से भारत के अंदर जो शांति थी और जो शासन था उसके पुनर्गठन हेतु हमें एक अच्छे गवर्नर जनरल की डिमांड थी। इसीलिए लॉर्ड कॉर्नवालिस को 1786 में बुलाया गया, भारत में गवर्नर जनरल बने। कॉर्नवालिस एक अच्छे वंश के और एक कुलीन वृत्ति के व्यक्ति थे। इन्होंने भारतीय प्रशासन में बहुत सारे सुधार किए और ये सुधारों का काल जो है वर्तमान में भी हमें आज की व्यवस्था में भी दिखाई देता है। अगर बात की जाए कॉर्नवालिस के द्वारा किए गए सुधारों की, तो सबसे पहले बात करते हैं न्यायिक सुधारों की। बात करें अगर तो कॉर्नवालिस ने।